Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं पकौड़े। रिमझिम का मौसम हो और पकौड़े ना याद आए, ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता। तो आज हम बनाएंगे मूंग दाल के पकौड़े, जो खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं इसे बनाना और देखते हैं इसे किस तरह से अपने घर पर बनाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने मूंग दाल ली थी, एक कटोरी के करीब मैंने मूंग दाल ली थी, जिसे मैंने एक घंटा पहले भिगो दिया था और बहुत ही बढ़िया तरीके से ये देखिए फूल चुकी है। अगर आपके पास समय कम है तो आप आधा घंटा भी भिगो सकते हैं, रिज़ल्ट वही बढ़िया आएगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसे हम पानी में से बिल्कुल निकाल देंगे और मिक्सी जार लेंगे और इसमें पेस्ट बना लेंगे। तो पेस्ट मैंने बना लिया है, बहुत ही बढ़िया पेस्ट बनकर तैयार हुआ और विदाउट पानी, मैंने पानी की एक बूंद भी नहीं इसमें डाली और पेस्ट हमारा बहुत ही बढ़िया तरीके से तैयार हो चुका है। तो ये देखिए मैंने बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया है। तो अब हम क्या करते हैं, अब हम इसमें डालते हैं कुछ Ingredients जो इनका फ्लेवर काफ़ी बढ़ाने वाले हैं। तो ये मैंने एक प्याज लिया था जिसे मैंने कट कर लिया है, डाल देते हैं इसमें। साथ में करी पत्ता लिए हैं, ड्राई करी पत्ता है। अगर आपके पास फ्रेश करी पत्ता है तो आप फ्रेश भी ले सकते हैं। और ये है हरा धनिया, बिल्कुल फ्रेश हरा धनिया है जिसे मैंने कट करके ले लिया है। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है इससे। और ये मैंने तीन हरी मिर्च ली हैं, इसे भी डाल देते हैं इसमें। बाकी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं। तो अब मैं डालूंगी इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट, इससे भी बहुत ही बढ़िया फ्लेवर बढ़ जाता है पकौड़े का। तो अब डालते हैं इसमें कुछ मसाले, जिसमें मैंने लिया है हल्दी पाउडर वन फोर्थ टी स्पून के करीब, लाल मिर्च का पाउडर ले रही हूँ मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग, या आधा चम्मच कह लीजिए, आधा चम्मच ही ले रही हूँ मैं धनिया पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून मैंने लिया है भुने हुए जीरे का पाउडर और वन फोर्थ टी स्पून ही मैं ले रही हूँ Garam Masala. टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे हम नमक। तो सभी फ्लेवर इसमें मिक्स कर देते हैं अच्छी तरह से, तभी हमारे पकौड़े बड़े टेस्टी बनेंगे। देखिए मसाले तो जाएंगे, अगर पकौड़े हमने खाने हैं तो मसाले तो इसमें काफ़ी जाते हैं। तो बाकी आप अपने हिसाब से जो भी आपको मसाला अच्छा लगता है वो भी इसमें ऐड कर लीजिएगा। बहुत ही टेस्टी हमारे पकौड़े बनेंगे। तो मिक्स कर देते हैं इसे बढ़िया तरीके से। और मूंग दाल के पकौड़े हैं वो तो वैसे ही खाने में बहुत टेस्टी बनते हैं। तो लीजिए मिक्सचर हमारा बिल्कुल तैयार है, बैटर हमारा बिल्कुल तैयार है पकौड़े के लिए। तो अब हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम करते हैं ऑन, रख देते हैं कढ़ाई और डाल दिया मैंने इसमें ऑयल। ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। तो अब हम डालते हैं इसमें बैटर। तो ये तो मैंने स्पून से डाल दिया है, लेकिन मैं हाथ से ही इसमें डालूंगी। हाथ से बहुत जल्दी जल्दी भी डलते हैं और बिल्कुल साइज़ भी बिल्कुल एक जैसा आता है पकौड़ों का। तो डाल देते हैं जितने इसमें आएंगे।
और झटपट से ये देखिए बनकर हमारी रेसिपी भी तैयार हो जाती है। समय इसमें ज़्यादा तो लगता नहीं है, ये पकौड़े बहुत जल्दी से फ्राई हो जाते हैं। और फ्लेम इसकी मैंने मीडियम रखी हुई है और मीडियम फ्लेम पर ही मैंने इसे ऑयल को गर्म किया है। हाई फ्लेम बिल्कुल मत कीजिएगा, नहीं तो ऊपर से तो कलर आ जाएगा लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो इसे उलट पलट करते हुए अच्छी तरह से गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया कलर आ चुका है और बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। तीन से चार मिनट लगे हैं इसे फ्राई होने में। निकाल लेते हैं टिश्यू पेपर के ऊपर ताकि एक्स्ट्रा जो ऑयल है वो निकल जाएगा इसमें से। और बाकी का भी हम पकौड़े इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो सारे पकौड़े मैं इसी तरह से फ्राई करके निकाल लूँगी। बनाइएगा ज़रूर, बहुत टेस्टी लगते हैं ये खाने में। तो ये देखिए, ये बैच भी हमारा तैयार है, यानी कि पकौड़े हमारे सारे तैयार हो चुके हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है ना तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। सभी पकौड़े बनकर तैयार हैं, देखिए कितना ज़बरदस्त पकौड़े बने हैं और एक ही साइज़ के पकौड़े बने हैं। इस तरह से ज़रूर बना के खाइए, बहुत टेस्टी लगते हैं। तो एक पकौड़ा तो मैं आपको तोड़कर भी दिखाती हूँ कि किस तरह का पकौड़े हमारे बने हैं। ये देखिए आया है, मुंह में पानी आ गया, यमी यमी पकौड़े बने हैं। तो मैं तो ये करने लगी हूँ इंजॉय। तो आप सोच क्या रहे हैं, बैठे क्यों हैं, उठिए, बनाइए और खाइए, सबको खिलाइए और बारिश का आनंद लीजिए। तो दोस्तों, इसी तरह से अच्छी अच्छी वीडियोस मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी। फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।